Class sixth chapter number two HBSE की हमारी बुक है और हिस्ट्री है। चैप्टर का नाम है वैदिक काल। तो इस चैप्टर में हम वैदिक काल के बारे में पढ़ेंगे। क्या जानेंगे हम? हम जानेंगे ऋग्वैदिक काल के बारे में और उत्तर वैदिक काल के बारे में। ऋग्वैदिक काल का हम क्या-क्या पढ़ेंगे, वहाँ का राजनीतिक जीवन, उस समय का सामाजिक जीवन, धार्मिक जीवन और आर्थिक जीवन। यही कुछ चीज़ें उत्तर वैदिक काल के भी, राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक जीवन। ठीक है, तो यहाँ चैप्टर से कनेक्ट करने के लिए एक छोटा सा कन्वर्सेशन दिया गया है, एक छोटे बच्चे का और उसके ग्रैंडफादर का, दादाजी का। तो ऋषा नाम की बच्ची है, अपने दादाजी से कह रही है कि उनका जो स्टडी रूम है उसको मेंटेन कर रही है। तो कह रही है कि दादाजी मुझे ये समझ नहीं आ रहा है कि मैं इन चार वेदों में पहले किसको रखूं। तो दादाजी कहते हैं जो सबसे प्राचीन है उसको पहले रखो। तो कह रही है कि मुझे तो पता ही नहीं कि सबसे प्राचीन कौन सा है। ठीक है, तो दादाजी बता रहे हैं कि प्राचीनतम वेद जो है वो ऋग्वेद है, वो सबसे प्राचीन है। उसके बाद के जो वेद हैं वो यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद हैं। तो इसी ऑर्डर में तुम इनको रखो। अब ये पूछ रही है कि दादाजी ऋग्वेद कितना प्राचीन है और इससे हमें जानकारी किस चीज़ की मिलती है। तो अब दादाजी अपनी कहानी शुरू कर देंगे कि भाई मैं तुम्हें ऋग्वेद के बारे में बताता हूँ। तो इस तरीके से ये एक कनेक्टिविटी के लिए एक छोटी सी फैमिली की स्टोरी दे रखी है और इसके बाद आपके लिए चैप्टर शुरू किया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ से पहले हम पढ़ेंगे ऋग्वैदिक टाइम के बारे में और फिर उत्तर वैदिक टाइम के बारे में या उत्तर वैदिक काल के बारे में। देखिए, जब भी हम हिस्ट्री को स्टडी करते हैं ना, इतिहास का जब हम अध्ययन करते हैं, उसको पढ़ते हैं, तो हिस्ट्री में एक चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट होती है इतिहास को जानने के लिए, हिस्ट्री को जानने के लिए। What is that? वो है सोर्स। हिस्ट्री का एक सोर्स होता है। जब आप किसी भी, किसी भी जानकारी के साथ बात करते हैं तो वो जानकारी इतिहासकारों को किस सोर्स से हासिल हुई, उन्होंने कोई बुक पढ़ी है, उन्होंने कोई पांडुलिपि मैन्युस्क्रिप्ट देखी है, उन्होंने कोई इंस्क्रिप्शन देखी है, ठीक है, या फिर उन्हें कुछ सिक्के मिले हैं, उन्हें क्या मिला है, किस आधार पे कोई इतिहासकार किसी बात को कह रहा है, है ना। तो वैदिक काल के बारे में हमें बहुत ज़्यादा जानकारी वेदों से मिलती है। ठीक है, तो इसीलिए हम इतिहास में इस काल को वैदिक काल कहते हैं, क्योंकि इसका ज्ञान हमें वेदों से हुआ है। वैदिक काल को दो भागों में बांटा गया है। पहले वाला काल है ऋग्वैदिक काल और दूसरे वाला काल है उत्तर वैदिक काल। पहले हम ऋग्वेद को स्टडी करेंगे। तो ऋग्वेद जो है सबसे प्राचीन ग्रंथ है। ठीक है, ये दस मंडल में बटा है और एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं इन दस मंडलों में, ठीक है। तो कितने पार्ट्स हैं इसके? दस पार्ट्स हैं, जिन्हें हम दस मंडल कहते हैं। और सूक्त कितने हैं? कुछ मंत्रास वगैरह इसमें कितने हैं? एक हज़ार अट्ठाईस हैं। तो दस मंडल, एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त। अब बात ये आती है कि इस ग्रंथ की रचना किसने की? तो बहुत सारे ऋषियों ने इसकी रचना की है। कौन कौन है ये ऋषि? तो ये ऋषि हैं गृत्समद, विश्वामित्र, वामदेव, अत्रि, भारद्वाज ऋषि, वशिष्ठ, कण्व और अंगिरा। तो इन ऋषियों ने जो है इसकी रचना की है ऋग्वेद की। कहाँ की है? तो सरस्वती और दृष्टति, ये दो नदियों के नाम आते हैं। तो इन नदियों के किनारे इन इस वेद की जो है रचना हुई है। सरस्वती नदी जो है ना, वो ऋग्वैदिक काल की सबसे पवित्र नदी मानी गई है। कौन सी नदी? सरस्वती नदी। बात करते हैं समय की। तो ऋग्वैदिक जो काल है उसका समय कब से कब तक है? देखिए, अगर हम इस बुक के हिसाब से देखते हैं, यहाँ का डेटा देखते हैं, तो हम पाते हैं कि ऋग्वैदिक जो काल है ना, ये 6000 ईसा पूर्व से लेकर 1500 ईसा पूर्व के बीच है। हम्म, तो इस बुक में हमें डेटा ये मिलता है, 6000 ईसा पूर्व से लेकर 1500 ईसा पूर्व के बीच, राइट। फिर है नेक्स्ट पॉइंट, इसमें सिंधु, झेलम, चेनाब, रावी, सतलुज, यमुना, गंगा, इन नदियों का वर्णन मिलता है। तो ये जो नदियां हैं ना, इनके क्षेत्र को किस नाम से बुलाया गया है? सप्त सिंधु क्षेत्र। तो यहाँ पे हम ये नदियां पाते हैं, जैसे कि सिंधु हो गई, झेलम, चेनाब, रावी, सतलुज, यमुना, गंगा, सात नदियां हैं ना। तो सप्त सिंधु प्रदेश इस नाम को, इस क्षेत्र का नाम दिया गया है। क्या नाम? सप्त सिंधु। सिंधु नदी को काफी महत्व दिया गया है, ठीक है। और इसका प्रसार कहाँ तक है, इस सभ्यता का प्रसार कहाँ तक है, कहाँ तक ये सभ्यता फैली हुई थी? इसका प्रसार अफगानिस्तान से लेकर और गंगा घाटी तक माना गया है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इस पार्ट में क्या क्या स्टडी किया है कि ऋग्वेद में दस मंडल हैं, एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं, किन ऋषियों ने इसकी रचना की है, ठीक है। सरस्वती और नदी जो है काफ़ी पवित्र मानी गई है। सभी सरस्वती और दृष्टवती नदियों के किनारे पर इस वेद की रचना हुई है। इसका काल कब से कब तक ये चलता है और सप्त सिंधु प्रदेश का इसमें वर्णन मिलता है। अब हम बात करते हैं ऋग्वैदिक काल के राजनीतिक जीवन की। तो राजनीतिक जीवन में हम सबसे पहले देखते हैं ऋग्वैदिक काल की जो है राजनीतिक दृष्टि से सबसे जो बड़ी इकाई थी ना, वो थी जन, ठीक है। जन को कौन रूल करता है? जन का राजा है जनपति।
और जन पर रूल करने वाले को राजन भी कहा जाता था। जन जो थे ना, फिर ये फिर से डिवाइड हो रखे थे, फर्दर ये डिवाइड हो रखे थे। किस चीज़ में थे? ये विष नाम की यूनिट में बटे हुए थे। तो जन बटे हुए थे विष में। विष को कौन रूल करता था? विषपति, ठीक है। ये जो विष थे ये फिर फर्दर डिवाइड हो रखे थे। ये किस चीज़ में बटे हुए थे? ये ग्रामों में बटे हुए थे। ग्राम का प्रधान कौन होता था? ग्रामणी, ठीक है, वो होता था। फिर ये जो ग्राम जो हैं ये किस चीज़ में बटे हुए थे? ये कुल में बटे होते, कुल या परिवार, उसमें बटे होते थे। परिवार का मुखिया कौन होता था? मतलब परिवार का कुलप या गृहपति, है ना। तो परिवार या कुल का मुखिया होता था कुलप या गृहपति, और कई कुलों से मिलकर एक ग्राम बनता था। इस टेबल में भी आप देख सकते हो, सबसे छोटी इकाई है परिवार या कुल। कुलप गृहपति इसको रूल करता है, इस पर अपना मतलब मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है, है ना। परिवार का मुखिया इसको चलाता है, जिसे कुलप और गृहपति कहा गया है। फिर ग्राम, ग्राम का मुखिया है ग्रामणी, विष, विष को चलाता है विषपति, और जन, जन को जनपति या राजा। तो इस तरीके से उनका राजनीतिक जीवन बटा हुआ है, ठीक है। ऋग्वेद में हम कुछ जनों का वर्णन पाते हैं, ठीक है। ये जन कौन से कौन से हैं? ये जन हैं पुरु, तुर्वसु, यदु, अनु, द्रुहु। तो पुरु जन, तुर्वस, तुर्वस जन, यदु जन, अनुजन, द्रुहु जन, तो इन जनों का हमें वर्णन मिलता है, ठीक है। ऋग्वेद के अंदर जो है ना, राष्ट्र शब्द का प्रयोग किया गया है देश के लिए। तो देश के लिए जिस शब्द का प्रयोग हुआ है वो है राष्ट्र। और हमें ऋग्वेद में एक युद्ध का वर्णन मिलता है, उस युद्ध को कहते हैं दशराज युद्ध, ठीक है। इसमें क्या था? इसमें हमें ये वर्णन मिलता है कि एक राजा था सुदास, और सुदास ने दस राजाओं के एक संघ को, या कह लीजिए कॉन्फेडरेशन को, दस राजा एक तरफ, सुदास अकेला एक तरफ। तो सुदास ने जो है इन दस राजाओं के संघ को हरा दिया, ठीक है। तो ऋग्वेद में हमें दस राज युद्ध का एक वर्णन मिलता है। बात करते हैं इन लोगों की सेना की। तो देखिए ऋग्वेद में हमें जिन लोगों का वर्णन मिलता है ना, उनको हम क्या कहते हैं? आर्य, ठीक है। वो लोग अपने आप को आर्य कहते हैं, उन्होंने वेदों की रचना की। तो आर्यों की जो सेना थी ना, उसमें रथ हुआ करते थे, पैदल सैनिक हुआ करते थे, हथियारों में धनुष बाण मुख्य हथियार हुआ करते थे, और बाण तीर यानी कि उसके अग्रभाग यानी कि जो अगला नुकीला वाला भाग होता है ना, जो जाके चुभ जाता है दुश्मन की, तो अग्रभाग जो है वो धातु से बने होते थे, मेटालिक होते थे, ताकि वो ढंग से अपना काम कर पाए। तलवार और फरसे का भी प्रयोग होता था। युद्ध के जो है नियम निर्धारित होते थे, मतलब युद्ध भी नियमों के साथ होता था। ऐसा नहीं कि कभी ने किसी, कभी भी मन किया और वो उसने उस पर अटैक कर दिया, नहीं, नियम युद्ध के जो है युद्ध नियमों के साथ होता था। युद्ध आरंभ करने से पहले शंखनाद करना होता था, भाई पहले शंख बजेगा फिर युद्ध स्टार्ट होगा।
ढोल बजाए जाते थे, बिगुल नगाड़े ये सब बजाए जाते थे और इन सब का बजना जरूरी था। होता क्या है, जब ये जो शोरगुल होता है ना, ढोल नगाड़े ये सब बजते हैं तो जोश आ जाता है, आदमी लड़ने भिड़ने मरने मारने के लिए तैयार हो जाता है, है ना। फिर कुछ नियम भी हमने इसमें स्टडी किए हैं। तो नियम एक दिए दे रखा है यहाँ पे, क्या है कि जो निरशस्त्र शत्रु है ना, या फिर वो घायल हो चुका है या युद्ध से भाग रहा है, तो उस पर आक्रमण करना सही नहीं माना जाता था, वो अनुचित माना जाता था। लोग ये मानते थे कि भाई इसके हाथ में हथियार नहीं है तो इसको छोड़ दो, घायल हो चुका है छोड़ दो, युद्ध से पहले ही पीठ दिखा के भाग रहा है छोड़ दो। तो युद्ध के कुछ नियम हुआ करते थे, उनको मानते थे ये लोग, ठीक है। आगे हम देखते हैं, जन का जो अधिपति था उसको राजन कहा जाता है, मैंने आपको पहले बताया। लेकिन राजा की जो काम करने का जो तरीका था ना, वो निरंकुश नहीं था। निरंकुश समझते हो? निरंकुश मतलब ये हुआ कि राजा अपनी मनमानी नहीं करता था। ऋग्वैदिक काल में मनमानी नहीं करता था, तो कैसे काम करता था? देखिए, कुछ असेंबलीज हुआ करती थी, ठीक है। एक असेंबली होती थी सभा, यानी कि जो बड़े बुजुर्ग लोग हुआ करते थे जन के, उनकी एक सभा हुआ करती थी। एक समिति होती थी और एक और का जिक्र किया गया है जिसको विदथ बोलते हैं। तो सभा होती थी, समिति होती थी, विदथ होती थी, ठीक है। तो ये जो अलग-अलग असेंबलीज थी, ये राजा के कामों को देखती थी, राजा पर अंकुश भी लगाती थी, मतलब राजा कुछ गड़बड़ करे तो राजा को रोक ले, ठीक है। और ये भी देखा गया है कई अवसरों पर कि वो राजा का चुनाव करती थी, हम्म, राजा चुना हुआ होता था और कई बार राजा को हटा भी देती थी अगर राजा योग्य नहीं है तो, ठीक है। अच्छा, ऋग्वेद में हमें एक चीज और देखने को मिलती है, राजा जो है वो शपथ लेता था और शपथ लेते हुए वो शब्द बोलता था। क्या शब्द, किस सेंटेंस को बोलता था? तो यहाँ पे शब्द ये हैं, यदि मैं विश्वासघात करूं तो मुझे अपनी सभी, सभी अच्छे कर्मों से धार्मिक कर्मों का फल न मिले और मैं अपने स्थान, पद, जीवन, यहाँ तक कि अपनी संतान से भी वंचित हो जाऊं। मतलब राजा एक प्रतिज्ञा ले रहा है कि मैं मेरे जन के साथ विश्वासघात नहीं करूंगा। हम्म, अगर मैं विश्वासघात करता हूं तो मुझे मेरे किसी भी अच्छे कर्म का फल ना मिले, मेरा स्थान भी मुझसे छूट जाए, मेरा पद भी मुझसे छूट जाए, जीवन भी मुझसे छूट जाए और यहाँ तक कि मेरी संतान से भी मैं वंचित हो जाऊं। तो इतना बड़ा प्रण लेकर, इतनी बड़ी प्रतिज्ञा करके राजा अपने कर्तव्य का निर्वहन शुरू करता है, ठीक है। तो ये एक कैरेक्टर दिखाया गया है उस वक्त के राजाओं का। अब बात करते हैं कि राजा क्या-क्या काम किया करता था। तो शांति स्थापित करना, ठीक है, झगड़ों का निपटारा करना, जन के ऊपर बाहर से कोई किसी ने आक्रमण किया है तो उससे अपने जन के लोगों की रक्षा करना, हम्म?
किसी तरह की जो भौतिक आवश्यकता है, किसी तरह का जो है कुछ बनाना है जन के अंदर, कोई कंस्ट्रक्शन करना है, ठीक है, वो सब करना, यज्ञ हवन करवाना, तो ये राजा के मेन ड्यूटीज हुआ करती थी, उसके कर्तव्य होते थे। अब राजा अकेला तो ये सब कर नहीं सकता, राजा को भी एक मंत्रिमंडल चाहिए ना, कुछ लोग चाहिए, सेना चाहिए। तो बिल्कुल ये लोग राजा के साथ हुआ करते थे। राजा की सहायता के लिए हुआ करता था एक पुरोहित, ठीक है, जो राजा को सलाह मशवरा देता और जितने भी ये जो यज्ञ हवन वगैरह होते इसको संपन्न कराता था। पुरोहित होता, सेनापति होता था जो राजा की सेना को कमांड करता था युद्ध में, है ना, और उसको सेना को तैयार रखता था हमेशा। ग्रामीणी वगैरह होते थे ताकि गांव का शासन चला सकें। तो ये सब लोग होते थे। राजा और प्रजा के बीच मध्यस्थ का काम करते थे लोग। मध्यस्थ का मतलब वो लोग प्रजा में जाते, बातचीत करते, राजा तक मैसेज पहुंचाते, है ना। तो इस तरीके से मध्यस्थ का काम किया करते थे और इन्हें अपने अपने भूभाग पर शासन व न्याय करने के अधिकार प्राप्त थे। तो यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट हमें मिलता है कि वो वक्त ऐसा था कि उस टाइम चोरी करना, बेईमानी करना, धोखाधड़ी करना, ये सब अपराध की श्रेणी में आता था। हालांकि देखो ये चीज़ें आज भी अपराध ही हैं और हमेशा से अपराध ही रहेंगी, ठीक है ना। जिनके लिए अपराधी को कठोर दंड दिए जाते थे, पनिशमेंट दी जाती थी, शारीरिक दंड और आर्थिक दंड। शारीरिक दंड मतलब उसे पिटाई विटाई कर दी उसकी और जेल वेल में डाल दिया, और आर्थिक दंड जो है उससे कुछ पैसे वैसे ले लिए या उसको गायों का दान करना पड़ता था, ये सब चीज़ें। और मृत्यु दंड की प्रथा तो थी नहीं, किसी की जान नहीं ली जाती थी, राइट, ये चीज़ें थी। ऋग्वैदिक काल में हम ये देखते हैं कि जो अग्नि है ना, अग्नि, उसको बहुत पवित्र माना गया है, बहुत ही पवित्र माना गया है। और सभी घरों में अग्नि निरंतर रखी जाती थी, मतलब फायर का सोर्स होता रहता था। अगर हम हरियाणा की बात करें ना, तो हरियाणा के गांव में आज भी घरों में हारे मिलते हैं जहाँ पे गोसे वगैरह सेट करके रखे जाते हैं और उनके नीचे जो है वो वार्मथ, वो अग्नि जो है वो मेंटेन रहती है। जब भी आग जलानी हो तो उसमें से कुछ जो गोसे वगैरह होते हैं, जो जले हुए होते हैं, अंगारियाँ होती हैं ना, लाल लाल एकदम जलती हैं फूक मारने पर, तो वो सब घास फूस में रखो और जो है फूकने से फूक मारो और आग जलाओ। तो ये प्रथाएं उस वक्त थी, आज भी हैं, राइट। अब हम बात करेंगे ऋग्वैदिक सामाजिक जीवन की। समाज कैसा था? तो सामाजिक व्यवस्था की जब हम बात करते हैं तो हम सबसे पहले बात करेंगे परिवार की। परिवार होता था संयुक्त, संयुक्त परिवार होता था। और जो है जो परिवार का मुखिया है, मतलब मेल डोमिनेटेड सोसाइटी होती थी। परिवार का मुखिया कोई पिता होता था या बड़ा भाई होता था, परिवार का स्वामी माना जाता था, ठीक है। उसके अधिकार सबसे ज़्यादा होते थे, असीमित असीमित अधिकार होते थे, ठीक है। वो परिवार के सदस्यों को कठोर दंड भी दे सकता था, लेकिन आमतौर पे ऐसा होता नहीं था। परिवार ढंग से चलते थे, वो परिवार को बहुत हंसी खुशी चलाता था, मेंटेन रखता था।
तो राज्य जो है यानी कि जन वगैरह जो हैं, ये लोगों की, राजा जो है लोगों के जो पारिवारिक जीवन में बहुत ज़्यादा इंटरफियर नहीं करते थे। लोगों के पास फ्रीडम हुआ करती थी, आज़ादी थी। उस समय जीवन जो है ना वो शिष्ट था, मतलब अच्छा जीवन था, सात्विक था, सदाचार पूर्वक था, यानी कि लोग ढंग से रहते थे, नियम कानूनों का पालन करते थे, एक लेवल की मोरालिटी थी। तो उस काल में गांव जो है वो छोटे हुआ करते थे, बहुत बड़े बड़े गांव नहीं थे, छोटे गांव थे, और लोगों के घर जो थे वो मिट्टी, लकड़ी, घास फूस वगैरह के बने हुआ करते थे। तो ये उस टाइम के व्यवहार और घरों की बात की गई है। उसके बाद हम देखते हैं वर्ण व्यवस्था। तो वर्ण व्यवस्था में हम क्या देखते हैं कि उस वक्त कुछ स्पेसिफिक ड्यूटीज हुआ करती थी, कुछ स्पेसिफिक काम हुआ करते थे जो कुछ खास लोगों को करने होते थे। तो उस वक्त काम कम थे, तो उसी हिसाब से ये डिवीज़न भी समाज में कम थे। सिर्फ चार डिवीज़न की बात की गई है, इसे हम इंग्लिश में कहें तो लेबर डिवीज़न भी बोलते हैं, ठीक है। सिर्फ चार वर्णों की बात की गई है, समाज को चार हिस्सों में बांटा, ठीक है, ताकि समाज में जो है अलग-अलग काम अलग-अलग लोग ढंग से करते रहें, ठीक है। तो सबसे पहला वर्ण है ब्राह्मण, जो पढ़ने पढ़ाने का काम करने लगे, जो पूजा पाठ का काम करने लगे, जिनको संस्कृत का ज्ञान हो गया, इन्होंने पढ़ा, तो ये लोग हो, हो गए ब्राह्मण। जो लोग शस्त्र धारण करने लगे, हम्म, जो लोग राजा के साथ मिल गए, अपने जन की रक्षा करने के लिए लड़ने लगे, ये कहलाए क्षत्रिय। जो लोग ट्रेड वगैरह करने लगे, हम्म, दुकानदारी करने लगे, व्यापार करने लगे, खेती वगैरह करने लगे, ये लोग कहलाए वैश्य। और बाकी जो एक और कैटेगरी रह गई फोर्थ, ये लोग, इनकी ड्यूटी दी गई कि तुम बाकी तीन वर्णों की जो है सेवा करोगे, तो ये लोग शूद्र कहलाए। तो समाज को इस तरीके से चार जो है वर्गों में बांटा इन लोगों ने ऋग्वैदिक काल में। लेकिन एक बात ध्यान रखनी है, इन वर्णों में ना कोई कठोरता नहीं थी, कोई अपने गुणों के हिसाब से किसी भी वर्ण का हिस्सा बन सकता था, ठीक है। वैश्य ब्राह्मण बन सकता था, क्षत्रिय वैश्य बन सकता था, शूद्र ब्राह्मण बन सकता था, जैसे कर्म वैसा वर्ण। हम्म, जिनका जन्म किसी वर्ण में हुआ परंतु कर्मों के द्वारा वे दूसरे वर्ण में चले गए। हम क्या पाते हैं कि इस वर्ण व्यवस्था में कोई कठोरता नहीं थी, जैसा कर्म वैसा वर्ण। आगे बात करेंगे आश्रम व्यवस्था की। क्या थी यह आश्रम व्यवस्था? तो मनुष्य के जीवन को है ना चार आश्रमों में बांट रखा था। एक से पच्चीस साल तक क्या होगा? ब्रह्मचारी आश्रम होगा, मतलब मनुष्य ज्ञान प्राप्त करेगा, गुरुजी के पास रहेगा और पठन पाठन करेगा, पढ़ेगा, ज्ञान प्राप्त करेगा, ठीक है। तो इसको ब्रह्मचारी आश्रम बोला गया है एक से पच्चीस साल तक। पच्चीस से पचास तक क्या करेगा? गृहस्थ रहेगा, मतलब उसकी शादी वादी होगी, वो अपने घर में रहेगा, माँ बाप की सेवा करेगा, बच्चे पालेगा, ठीक है, और जो भी उसको काम मिला है मतलब पैसे कमाने के लिए वो काम करेगा, ठीक है, पचास, पच्चीस से पचास तक।
तीसरी जो आश्रम है, तीसरा आश्रम है पचास से पिचहत्तर तक। तो पचास से पिचहत्तर तक वो रहेगा वानप्रस्थ। वानप्रस्थ मतलब वन में, वानप्रस्थ। तो वानप्रस्थ का मतलब ये ऐसे नहीं कि वो जंगलों में भटकेगा। वानप्रस्थ का मतलब ये है कि वो जो है समाज में रहेगा और समाज के कल्याण के काम करेगा, ठीक है। और पिचहत्तर से सौ वर्ष तक का जो आश्रम है ये संन्यास आश्रम है, यानी कि इस टाइम वो परिवार के, मतलब देखा जाए तो पचास से पिचहत्तर में और पिचहत्तर से सौ में दोनों ही आश्रमों में वो परिवार वगैरह के झगड़े झंझट में नहीं पड़ रहा है। पचास से पिचहत्तर में वो वानप्रस्थ है और पिचहत्तर से सौ वर्ष में वो संन्यासी है, मतलब अब उसे भगवान का भजन वगैरह करना है, ध्यान वगैरह लगाना है और मोक्ष प्राप्त करने के लिए काम करना है। तो इन अवस्थाओं में जो है ब्रह्मचर्य का पालन करना सबसे पहला है, दूसरे में गृहस्थ जीवन, विवाह करना, धन कमाना, तीसरे में वानप्रस्थ, समाज हित के काम करना, और चौथे में जो है क्या करना है, मोक्ष प्राप्त करने के लिए जो है मेडिटेशन वगैरह ये सब करना। तो मनुष्य का जो जीवन है ना, उसमें धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष ये उद्देश्य दिए गए हैं। तो धर्म का अर्थ यानी कि वो धार्मिक काम करेगा, अर्थ का मतलब वो पैसा कमाएगा, काम का मतलब वो परिवार में रहते हुए उन सुख सुविधाओं का इस्तेमाल करेगा, ठीक है, सुख सुविधाएं भोगेगा, और मोक्ष का मतलब वो भगवान की प्राप्ति करेगा, मतलब वो मुक्त हो जाएगा। और मनुष्य के जन्म से लेकर मृत्यु तक इन्होंने संस्कार भी बताए हैं, टोटल सोलह संस्कार बताए हैं। अब यहाँ पे एक छोटा सा कंसेप्ट ये है कि आप जानते हैं जैसे विश्वामित्र क्षत्रिय थे, ब्राह्मण बने, है ना, विश्वामित्र क्षत्रिय थे लेकिन ब्राह्मण बन गए। नाभानेरिष्ट जो हैं ये वैश्य थे लेकिन ब्राह्मण बने। अर्थात मनुष्य के कर्म के अनुसार ही उसका वर्ण निर्धारित होता है। ये बताया गया है कि वर्णा चेंज हो जाया करते थे अकॉर्डिंग टू कर्मा, जो जैसा कर्म करता वैसा उसका वैसा वर्ण, जो हमने इससे पिछली बार पढ़ा था। नेक्स्ट हम बातें हैं, आते हैं उस टाइम के खान पान के बारे में बात करेंगे। तो उस काल में दूध, घी, दही वगैरह का भोजन था, क्योंकि पेस्टोरल समाज था, गाय वगैरह लोग ज़्यादा पालते थे, तो इस तरह का खाना हुआ करता था। वेशभूषा में हम क्या पाते हैं कि शरीर का जो ऊपरी भाग है ना, उसमें शरीर का ऊपरी भाग एक ही वस्त्र से ढका रहता था। उस कपड़े का नाम है वास, उसको वास कहते थे। सिर पे लोग पगड़ी पहनते थे जिसको अधिवास कहते थे, और पैरों में जो पहने जाने वाला वो जो वस्त्र था उसको नीवी कहते थे। तीन तरह के कपड़े हमने यहाँ पे स्टडी किए हैं, वास, अधिवास और नीवी, ठीक है, नोट डाउन कर लो। नेक्स्ट पॉइंट है आभूषण जो हैं, यानी कि जो ऑर्नामेंट्स जो हैं, तो क्षत्रियाँ जो हैं, औरतें जो हैं वो केशबंध का इस्तेमाल करती थी, कानों में बालियाँ पहनती थी, गले में हार पहनती थी जैसे आजकल पहनती हैं, बाजूबंद हुआ करते थे, पैरों में कड़े वगैरह पहनते थे, बालों को संवारना, चोटी करना, तेल लगाना, फूल के गजरे लगाना, ये सब। और पुरुष भी आभूषणों का इस्तेमाल करते थे, है ना। तो उस वक्त के समाज में भी ये सब चीज़ें थी, यानी कि ये सब सजना संवरना, ये सब चीज़ें हुआ करती थी। मनोरंजन की अगर हम बात करें तो आखेट यानी कि शिकार, रथ दौड़, रथों को दौड़ाना, घुड़दौड़, घोड़ों को दौड़ाना, संगीत, ये सब गायन, वादन, नृत्य, ये सब हुआ करते थे। इन सबसे लोग मनोरंजन करते थे। ऋग्वैदिक काल की शिक्षा के बारे में हम बात करते हैं तो शिक्षा प्राप्त करने के लिए गुरुकुल जाना पड़ता था, गुरु के घर जाना पड़ता था। शिक्षा कैसी थी? मौखिक थी। गुरु बोल बोल के बताता था बताता था, सबको पढ़ाता था। ठीक है? शिक्षा का मूल उद्देश्य क्या होता था? ज्ञान प्राप्त करना। ठीक है? आपको नॉलेज होनी चाहिए। ठीक है? और उसमें सबसे ज़्यादा फोकस आपके बिहेवियर पे किया जाता था। श्रेष्ठ आचरण होना चाहिए। इंसान को कुछ ऐसा ज्ञान देना है कि वो एक बड़ा होकर एक अच्छा नागरिक बन सके, एक अच्छा इंसान बन बन सके। वैदिक ऋषि जो हैं, ये सभी की मंगल कामना करते थे। ठीक है? ऋग्वेद के संज्ञान में, सूक्त में प्रार्थना है, हे भगवान, हमें ऐसी बुद्धि दे जिसमें हम सब मिलकर रहें, प्रिय बोलें, सहृदय बनकर मिल बांट कर धन धान्य का उपयोग करें, हमारी प्रवृत्ति राग देश रहित व प्रेम पूर्वक हो। अर्थ यही है कि हमें अच्छा इंसान बनाएं और हम लड़े झगड़े नहीं आपस में, और मिल बांट कर संसाधनों का इस्तेमाल करें और ढंग का जीवन जिएं, ये बात है। एक अन्य स्थान पर ऋग्वेद में मातृभूमि की सेवा का उल्लेख मिलता है। मातृभूमि, मदरलैंड, अपने देश की सेवा का उल्लेख मिलता है। ऋग्वेद में अनेक मंत्र मिलते हैं, राष्ट्र की रक्षा के लिए लिखे गए हैं। तो राष्ट्र को बड़ा महत्व दिया गया है ऋग्वेद में। तो ऋग्वेद के इंद्र सूक्त में ऐसी संतान की कामना की गई है। देखिए, ऋग्वेदिक जो ये मंत्राज होते थे, इनमें पशुओं के लिए मंत्र हैं, ठीक है, गायों की प्राप्ति के लिए गाय, घोड़े, है ना, घोड़ों को बड़ा महत्व दिया गया है, युद्धों में इस्तेमाल होते थे। और पुत्र, पुत्रों को बहुत महत्व दिया गया है, ठीक है। तो संतान की कामना के लिए जो है, पुत्र प्राप्ति के लिए जो है मंत्र वगैरह ये सब होते थे। तो ऐसी संतान की कामना है जो अपने देश की रक्षा के लिए धन धान्य से परिपूर्ण हो, संतान हो, अच्छी संतान हो, धन धान्य से परिपूर्ण हो, मतलब समर्थ हो, अच्छा पैसा हो उसके पास, प्रत्येक जन व जन समूह पर कल्याणकारी गुणों को बरसाने वाली हो। मतलब बच्चे ऐसे हों समाज में जो कि अच्छे गुणों वाले हों, अच्छे से वो काम करें, अच्छे से पैसा वगैरह कमाएं और समाज का कल्याण करें और उनमें गुण अच्छे हों। तो इस तरह की समाज की, इस तरह के बच्चों की कल्पना यहाँ पे की गई है, बात की गई है, ठीक है। अब हम बात करेंगे वुमेन की कंडीशन के बारे में। ऋग्वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति कैसी थी, वो कैसे रहती थी। तो ये एक बहुत ज़रूरी इंडेक्स है, ठीक है। किसी भी समाज में स्त्री की कंडीशन कैसी है, उससे उस समाज का पता चलता है कि वो समाज कैसा है। अगर स्त्री की स्थिति बहुत अच्छी है, मतलब समाज अच्छा है, वो सभ्यता अच्छी है। तो स्त्रियों के समाज में स्थिति जो थी ना, वो अच्छी थी।
बड़े होने पर, परिपक्व होने पर ही विवाह विवाह हुआ करते थे, कोई बाल विवाह वगैरह नहीं होते थे। उन्हें भी स्वतंत्रतापूर्वक घूमने फिरने, पढ़ने लिखने और अपने पति को चुनने का अधिकार था। मतलब वुमेन को एक फ्रीडम दी गई थी। पर्दा प्रथा तो प्रचलन में थी ही नहीं, जो आजकल आप देखते हैं गाँव में, तो पर्दा प्रथा, घूंघट का रिवाज बिल्कुल भी नहीं था। स्त्रियों की शिक्षा दीक्षा की व्यवस्था की जाती थी। विवाह को पवित्र और स्थायी संबंध माना जाता था कि विवाह जो है ये पवित्र है और स्थायी है, ऐसा नहीं है कि आज शादी कर ली कल तलाक हो गया, ये सब चीज़ें नहीं होती थी। तो विवाह के बाद पत्नी जब घर आती थी तो उसको गृह स्वामिनी माना जाता था, गृह स्वामिनी कहकर ही उसका स्वागत किया जाता था। तो गृह की मालकिन, घर की मालकिन उसको माना गया है। कुछ स्त्रियां विवाह नहीं करती थी, ठीक है, जैसे कि अपा, अपाला, विश्ववारा, घोषा इत्यादि। क्यों? क्योंकि उनके पास कुछ बड़े उद्देश्य थे, ज्ञान प्राप्त करना था, ठीक है, ये विदु विदुषियां थी ये, ये, ये जो वुमेन थी ये, तो इन्होंने शादियां नहीं की। अब धार्मिक कार्य स्त्री के बिना पूर्ण होते नहीं थे, उनकी उपस्थिति जरूरी होती थी। अगर पति कोई मांगलिक कार्य या कोई यज्ञ हवन कर रहा है तो वहाँ पे उसकी पत्नी का होना बहुत जरूरी होता था। तो कुछ इस तरह की कंडीशन थी स्त्रियों की, काफ़ी अच्छी कंडीशन थी ऋग्वैदिक काल में। अब हम ऋग्वैदिक काल के आर्थिक जीवन की बात करते हैं। आर्थिक जीवन मतलब पैसा कैसे कमाते थे वो लोग, ठीक है, उनका घर कैसे चलता था, उनकी एक्टिविटीज़ क्या थी अपने लाइवलीहुड के लिए, जीते कैसे थे वो। तो उनका जो मुख्य साधन था ना, वो था कृषि और पशुपालन। खेती करते थे, पशुओं को पालते थे। व्यक्तिगत जो भूमि होती थी ना, जो लोगों के अपने खुद के खेत होते थे, तो व्यक्तिगत भूमि को उर्वरा कहा जाता था। तो उनके लोगों के जो पर्सनल खेत थे वो कहते, उनकी ज़मीन को कहते थे उर्वरा। और जो पूरे गांव की साझी ज़मीन होती थी ना, श्यामलाती ज़मीन कह लो या साझी ज़मीन कह लो, उसको खिल्ले कहते थे। आज भी गांव में होती है ना पंचायती ज़मीन, जहाँ सारे गांव के लोग जो है लकड़ियाँ बुन सक कलेक्ट कर सकते हैं, वहाँ से अपने जानवरों को चरा सकते हैं। तो इस तरीके से दो तरह की ज़मीन, एक पर्सनल और एक पूरे गांव की। तो पर्सनल उर्वरा और पूरे गांव की जो है वो खिल्ले। अब उस समय लोग फसलों की जुताई, बुआई, सिंचाई, कटाई जानते थे और करते थे, तभी तो खेती कर पाते थे। बैलों को चलाने वाले हलों का प्रयोग होता था, हल इस्तेमाल में होते थे। सिंचाई का मुख्य साधन जो था वो वर्षा था, लेकिन कुएं वगैरह का भी इस्तेमाल होता था। पशुपालन की अगर हम बात करें तो कौन से कौन से मुख्य पशु थे भाई? गाय तो मेन थी ही थी, बैल हो गए, तो गाय बैल, बैल खेती के लिए, गाय दूध वगैरह के लिए, और बछड़े किससे होंगे? गाय से ही होंगे, है ना, बाद में वो खेती में इस्तेमाल होंगे। भेड़ इस्तेमाल होती थी, बकरी, घोड़ा, कुत्ता, ये सब पाले जाते थे। पशुपालकों को एक नाम दिया गया है, किस नाम से जाना जाता था? गोप नाम से जाना जाता था।
बैल हल चलाने में, गाड़ी खींचने में इस्तेमाल हुआ करते थे। घोड़ों का इस्तेमाल युद्धों में होता था, रथ वगैरह खींचने के लिए। शिकार में कुत्तों का इस्तेमाल हुआ करता था और जिनके पास ज़्यादा पशु होते थे वह उतना ही धनी माना जाता था, ठीक है। और धनुष बाण तो हमने बात कर ही ली, तो शिकार में इनका इस्तेमाल हुआ करता था। अब हम बात करेंगे उद्योग धंधों के बारे में। तो उद्योग एवं शिल्प बड़ी मात्रा में प्रचलन में थे उस वक्त। उद्योग शिल्प ये दोनों ही थे। ऋग्वेद में लकड़ी उद्योग का जिक्र मिला है, कपड़ा उद्योग, चर्म उद्योग, धातु उद्योग, कुंभकार यानी कि जो मटके वगैरह बनाते हैं, मिट्टी के बर्तन, इन सब का उल्लेख मिलता है। लकड़ी की जो वस्तुएं थे ना, इसमें रथ, बैलगाड़ी, इनका निर्माण किया जाता था और इसका विशेष महत्व था। कपड़ा उद्योग में सूत, रेशम और ऊन के कपड़े बनाए जाते थे। चमड़े के जो है कोड़े बनाए जाते थे, घोड़ों की लगाम बनाई जाती थी, डोरियां बनाई जाती थी, थैले वगैरह बनाए जाते थे। धातु को गलाकर जो है बर्तन बनते थे, हथियार बनते थे, ये सब चीज़ें। कुम्हार, बाल काटने वाले नाई, शल्य चिकित्सक, शल्य चिकित्सक कौन? जो ऑपरेशन करने वाले लोग होते हैं, डॉक्टर्स होते हैं, वो शल्य चिकित्सक भी हुआ करते थे। गायक होते थे, वादक बना जो है इंस्ट्रूमेंट्स को बजाने वाले वो होते थे, नर्तक, डांसर, डांस करने वाले, ये सब होते थे। यहाँ पे एक ऋषि का नाम दिया गया है, च्यवन ऋषि द्वारा प्रदत्त शल्य चिकित्सा से अनेक लोगों की चिकित्सा की गई है। तो च्यवन, च्यवन ऋषि का नाम यहाँ पे है और वो क्या करते थे? शल्य चिकित्सा। च्यवन ऋषि के नाम पे ही एक, एक मेडिसिन है, लोग सर्दियों में खाते हैं, च्यवनप्राश, है ना, वो है च्यवन ऋषि, उन्होंने बनाया। उसके बाद अच्छा, उस समय जो है व्यापार भी हुआ करता था। व्यापारियों को पणी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? पणी, ठीक है। व्यापार जल के रास्ते से भी होता था, स्थल जमीनी रास्ते से भी होता था। और उस समय क्या हुआ करता था? वस्तु विनिमय, बार्टर सिस्टम हम जिसको बोलते हैं, यानी कि सामान के बदले सामान लेना, तो ये सिस्टम चलता था, ठीक है। और बार्टर सिस्टम में सबसे ज़्यादा वैल्यू किस चीज़ की थी? गाय की थी। गाय के बदले सामान ले लो, तो गाय की बहुत ज़्यादा वैल्यू ऋग्वैदिक काल में हमें मिलती है। उस काल में गण, वात्र शब्दों का भी इस्तेमाल होता है, जो संभवतः व्यापारिक संघों के लिए इस्तेमाल होते थे। व्यापारिक संघ समझते हो, जब बहुत सारे लोग मिलकर अपना एक ग्रुप बनाते हैं और ट्रेड करते हैं। ये संभवतः ब्याज का लेन देन भी करते थे, लेकिन ब्याज को है ना ऋग्वैदिक काल में अच्छा नहीं माना जाता था। तो ये उस काल के हमने क्या किए हैं, ऋग्वैदिक काल के उद्योग धंधे, ठीक है। अब हम बात करेंगे ऋग्वैदिक काल के धार्मिक जीवन के बारे में। तो ऋग्वैदिक धर्म में बहुदेववाद के दर्शन होते हैं। बहुदेववाद का मतलब क्या होता है कि देवता एक नहीं होते थे, कई सारे देवता होते थे, उन कई देवताओं देवताओं की वो लोग पूजा करते थे। अब ये जो देवता थे ना, ये प्राकृतिक जो शक्तियां थी ये वाले देवता थे, यानी कि प्रकृति की शक्तियों की पूजा करते थे ऋग्वैदिक लोग, प्रकृति की पूजा करते थे अलग-अलग फॉर्म में। तो इसलिए उस काल के धर्म को है ना प्राकृतिक धर्म कहना ज़्यादा उचित लगता है। प्राकृतिक धर्म क्यों? क्योंकि कहीं अग्नि की पूजा हो रही है, ठीक है, कहीं जो है वायु की पूजा हो रही है, तो इस तरीके से उस समाज में ये चीज़ें हो रही थी। तो ये सभी अपने अपने वर्ग के प्रमुख देवता थे, है ना। तो उस काल के देवी देवताओं में कोई छोटा बड़ा नहीं होता था। ऋषि दीर्घतम के अनुसार एक सद विप्रा बहुधा वंदती, मतलब कि सत्य एक है और विद्वान उसे अलग-अलग बताते हैं। तो ये बात उस वक्त भी थी, उन्होंने सत्य को एक माना है, किसने? ऋषि दीर्घतमस ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है, कई देवताओं के वाहनों का भी उल्लेख मिलता है। सूर्य का वाहन क्या है बताया गया है, अश्व, और इंद्र का वाहन हाथी। तो इस तरीके के देवी देवताओं का वर्णन हमें ऋग्वेद में मिलता है। अपने देवताओं को खुश करने के लिए वे खुले स्थान पर जाकर यज्ञ हवन करते थे। वैदिक सभ्यता में, ऋग्वैदिक सभ्यता में की खास बात है यज्ञ करना, हवन करना, ठीक है। और सभी वर्णों के लोग उसमें शामिल होते थे। आज भी हरियाणा में वर्षा न होने पर जैसे गांव के लोग इकट्ठे होकर पुण्य काम करते हैं, यज्ञ हवन वगैरह किया करते हैं। तो ऋग्वेद में कहीं भी मूर्ति पूजा का जिक्र नहीं मिलता, मंदिर आदि का उल्लेख नहीं मिलता है। इस बात को पे ध्यान दो। प्रतीत होता है कि प्रकृति को सजीव मानते हुए उसी का मानवीकरण किया गया है, ठीक है। अग्नि के तीन रूपों का वर्णन मिलता है, पृथ्वी पर अग्नि, फिर सूर्य की अग्नि, फिर वायुलोक में बादलों से कड़कने वाली विद्युत वाली अग्नि। तो तीन प्रकार की अग्नि का जो है जिक्र मिलता है, देवताओं के रूप में उसकी पूजा की गई है। इसी प्रकार अलग-अलग रूपों में अलग-अलग नामकरण हो जाता है। तो देवताओं को ऋग्वेद में तीन श्रेणियों में रखा गया है। पहला अंतरिक्ष के देवता, दूसरे पृथ्वी के देवता और आकाश के देवता। तो अंतरिक्ष के देवता में किस किस का नाम है? इंद्र, रुद्र, वायु। और पृथ्वी के देवता हैं अग्नि, पृथ्वी, सोम। और आकाश के देवता कौन है? सूर्य, वरुण, आदित्य। ऋग्वैदिक मानव जो है ना, देवताओं की पूजा अर्चना शत्रुओं के दमन के लिए किया करता था। उस काल में शत्रुओं को क्या कहते थे? असुर। जैसे एक नाम भी दिया गया है जैसे वत्रासुर। तो वत्रासुर संभवतः एक प्राकृतिक घटना थी जो रेत का बवंडर उठता था, जहां पानी की कमी होती थी वहां रेत का बवंडर उठता था और उसको नाम दिया वत्रासुर। तो दूसरे मनुष्यों के शत्रु जिन्हें राक्षस माना जाता था, और शत्रुओं का एक और वर्ग यहाँ बताया गया है, वो कौन तो होते थे? वो राक्षस होते थे। ये राक्षस कौन होते थे? ये राक्षस कह लो, दस्यु कह लो, संभवतः ये वो लोग होते थे जो यज्ञ हवन नहीं करते थे, पूजा अर्चना नहीं करते थे, ना ही उसमें विश्वास रखते थे, जंगलों में रहते थे, मांस खाते थे और यज्ञ हवन करने वाले ऋषियों को तंग किया करते थे। तो ये वो लोग हैं जो राक्षस होते थे, ठीक है। तो यज्ञ हवन करने वाले जो ऋषि हैं वो ऋचाओं की रचना किया करते थे, वो ऋषि मुनि होते थे, सभी वर्णों से हुआ करते थे, धार्मिक कट्टरता उस वक्त थी नहीं, किसी भी वर्ण का व्यक्ति कर्मों के आधार पर किसी वर्ण में जा सकता था, छुआछूत नहीं थी, किसी तरह की अनटचेबिलिटी नहीं थी। तो ऋग्वेद में सभी वर्णों की रचना की प्रार्थना की गई है, ठीक है। और ऋग्वेद में पुनर्जन्म और कर्म में विश्वास झलकता है, मतलब पुनर्जन्म होगा और जैसा कर्म करोगे वैसा फल मिलेगा। तो कर्म आधारित जो है ये समाज है। तो यहाँ पे हमने क्या क्या स्टडी किया है ऋग्वेद के बारे में? हमने ऋग्वैदिक काल के बारे में स्टडी किया है, ऋग्वैदिक कालीन समाज, राजनीतिक जीवन, सामाजिक जीवन, धार्मिक जीवन, आर्थिक जीवन, है ना, ये सब चीज़ें हमने स्टडी की हैं। अब वीडियो का जो पार्ट टू होगा उसमें हम उत्तर वैदिक काल के बारे में पढ़ेंगे। Thanks for watching, bye bye.